Hello friends, welcome back to our channel. Ola Electric ने हाल ही में भारतीय बाजार में अपने इलेक्ट्रिक scooter रेंज के सबसे किफ़ायती वेरिएंट के रूप में S one air को लॉन्च किया है। नए S one air variant की कीमत उनासी हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये एक्स शोरूम है, जो कि चौबीस अक्टूबर तक वैध है, जिसके बाद की कीमत को बढ़ाकर चौरासी हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये कर दिया जाएगा। यह इसे एस वन के साथ साथ ई scooter के top end S one pro variant की तुलना में काफ़ी सस्ता बनाती है। तो फ्रेंड्स, आप सोच रहे होंगे कि क्या आपको base model Ola S one Air को लेना चाहिए या फिर कुछ और पैसा खर्च करके Ola S one को खरीदना चाहिए है। तो आज के इस वीडियो में आपको इन दोनों इलेक्ट्रिक scooter के बीच में कंपेयर करके बताऊंगा कि आपको इन दोनों में से कौन सा इलेक्ट्रिक scooter खरीदना चाहिए। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर प्रेस कर लीजिए। चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। Design Ola S one Air दिखने में Ola S one से थोड़ा अलग दिखता है। Ola S one Air में black plastic, steel wheels, plate floor और नैरो सेक्शन व्हील्स के साथ डुअल टोन पेंट है। सबसे इंपॉर्टेंट, नए S one Air को एक फ्लैट फुटबोर्ड मिलता है, जो कि घुमावदार डिजाइन की तुलना में S one Pro पर भी देखा जा सकता है। इस न्यू मॉडल में डुअल टोन पेंट फिनिश, एक नया डिजाइन किया गया सिंगल रियर ग्रैब हैंडल और साथ ही एक अपडेट सिंगल सीट है। S one Air में एल्यूमिनियम हैंडल के बजाय केवल स्टील ग्रैब हैंडल मिलते हैं। Ola S one full body colour panel और एलॉय व्हील के साथ बेहतर दिखता है। बैटरी और range, Ola S one Air नब्बे किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार पकड़ सकता है और इसकी ए आर आई द्वारा प्रमाणित रेंज एक सौ एक किलोमीटर है, वहीं इसकी ट्रू रेंज छिहत्तर किलोमीटर है। Ola S one Air चार पॉइंट पाँच सेकंड में जीरो से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार पकड़ सकता है और इसमें चार पॉइंट पाँच किलोवाट की मोटर का उपयोग किया गया है और इसमें आपको दो पॉइंट पाँच किलोवाट की बैटरी दी जाती है। वहीं दूसरी ओर Ola S one में पचानवे किलोमीटर की टॉप स्पीड देखने को मिलती है, जो कि Ola S one Air के मुकाबले ज़्यादा है। वहीं बात करें इसकी रेंज के बारे में तो Ola S one में ए आर आई द्वारा प्रमाणित रेंज एक सौ चालीस किलोमीटर की है, वहीं इसकी ट्रू रेंज एक सौ अट्ठाईस किलोमीटर की है। रेंज के मामले में भी Ola S one S one Air के मुकाबले काफ़ी आगे निकल जाता है। Ola S one तीन पॉइंट आठ सेकंड में ही जीरो से चालीस किलोमीटर की रफ्तार पकड़ लेता है। पिकअप के मामले में Ola S one काफ़ी आगे है। Ola S one में आठ पॉइंट पाँच किलोवाट का मोटर यूज किया गया है। इसमें आपको दो पॉइंट संतानवे किलोवाट की बैटरी दी जाती है। चार्ज का समय, Ola S one Air में आपको पाँच सौ वोल्ट का चार्जर दिया जाता है, जो कि scooter को चार पॉइंट पाँच घंटे में फुल चार्ज कर सकता है। दूसरी ओर Ola S one में आपको सात सौ पचास वोल्ट का चार्जर दिया जाता है और Ola S one को फुल चार्ज करने में पाँच घंटे का समय लगता है। Smart features, Ola S one और Ola S one Air दोनों में ही seven inch touch screen display है, जिसमें एंड्रॉइड आधारित सॉफ्टवेयर है, जिसे मूव ओ एस कहा जाता है। दोनों को ही जल्द ही move O S three में अपडेट किया जाएगा। दोनों scooter में नेविगेशन, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी, दो riding modes, reverse mode, O T A updates, remote boot unlock और बहुत सारे बेसिक फीचर देखने को मिलते हैं। अफसोस की बात यह है कि दोनों में आपको क्रूज कंट्रोल और हाइपर मोड देखने को नहीं मिलता है। S one electric scooter single fork front suspension से लैस है, जो पीछे की तरफ मोनोशॉक के साथ आता है। हालांकि S one Air में आगे की ओर एक नया टेलीस्कोपिक फोर्क अप मिलता है और साथ ही पीछे नए ड्यूअल शॉक एब्जॉर्बर मिलते हैं। इसके अलावा एस वन में आगे की ओर दो सौ बीस एम एम और पीछे की ओर एक सौ अस्सी एम एम पर डिस्क ब्रेक मिलते हैं, जबकि S one Air ड्रम ब्रेक के साथ आता है। Ola S one air में आपको आगे और पीछे दोनों तरफ नब्बे बाय नब्बे are twelve section के टायर दिए जाते हैं, जबकि एस वन में आपको दोनों तरफ एक सौ दस बाय सत्तर are twelve section के टायर दिए जाते हैं। S one air का वजन सिर्फ निन्यानवे किलोग्राम है, जबकि एस वन का वजन एक सौ इक्कीस किलोग्राम है। S one air में आपको चौंतीस लीटर का बूट स्पेस देखने को मिलता है, वहीं दूसरी ओर एस वन में आपको छत्तीस लीटर का बूट स्पेस देखने को मिलता है। Ola s one में आपको S one air के मुकाबले ज्यादा बूट स्पेस देखने को मिलता है। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसे नीचे का जाएगा। अगर आपको ये वीडियो वीडियो को लाइक करना भूलिए। इस वीडियो को देखने के लिए आप चैनल सब्सक्राइब प्रेस कर लीजिए। मिलता है आपको ऐसी वीडियो साथ नई वीडियो में।